हेलो गाइज आप सब कैसे हैं आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ धही से बनी हुई सेंडविच सच में इसका स्वाथ बहुत ही अच्छा है अगर आप कुछ नए ट्राइ करना चाहते हैं और आपके पास टायम भी कम है तो अब इस सेंडविच को जरू ट्राइ किजिए इसे घर के बड़े से लेकर छोटे बच्चे तक सभी बहुत ही मज़े से खाएंगे तो चलिए आए देखते हैं आज की रेसिपी जोटसना किचन में आपका स्वागत है रेसिपी पसंद आने पर प्रीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरू करें और बैल आ कि अधी शिमला मिर्च अ और एक मीडियम साइज की प्याज इसने रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं एक बोल में मैंने दही रिया है इसका पाने निकाल दिया है मैंने और यह कटी हुई प्याज जालेंगे इसमें अब एक कटाओ और तमाटर आदी कटी हुई श्यम्ला मिर्च, नमग, नमग, चाट मसाला, चिली फ्यक्स का यूज भी किया है मैंने, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अब आपको हलके से इन सभी इनकी डेंट्स को मिक्स करना है, चलिए हमारा बैटर त्यार हो चुका है, देखिए, मैंने चार बैड ली है, सेंड्विच के लिए, अब मैं यह एक ब्रैड लूँगी और उसके ओपर यह बैटर इस तरह से स्प्रैड कर दूँगी, अच्छे से आपको ब्रैड को कवर करना है, देखिए इस तरह के से, मैंने यह दूसरी ब्रैड भी लिया है, और इसके ओपर यह बैडर अच्छे से फैला लिया है, आप देख सकते हैं, मैंने एक दबा लिया है, अब इसके ओपर आप घी या मैल्किट बटर कुछ भी यूज़ करेंगे, जब घी गरम हो जाए तब हम इसमें थोड़ा सा रई और कड़ी बत्ता डालेंगे, इससे सेंडविच का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा, देखिए आप देख सकते हैं, इन्हे थोड़ा सा लाल हो जाने दीजिए, इस तरीके से, अब हम इसके ऊपर सेंडविच रखेंगे, गैस का फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है, दौनों साइड से आपको सेंडविच को रोस करना है, आप देख सकते हैं, हलके हातों से इसे आप टन कीजिए, और जब इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब आप समझ जाएए कि आपकी सेंडविच बन चुकी है, कड़ी पता और रई का टड़का लगाने से सचमेट सेंडविच कटेज बहुत ही अच्छा आता है, आप से जरूर ट्राई कीजिएगा, हमारी ये दही सेंडविच अप पूरी तरीकी से तियार है, आप इन्हें दो टुकडों में काड़ दीजिए, अपने मर्जी से आप इन्हें कोई भी शेप दे सकते हैं, इन्हें ग्रीन चटनी या सॉस किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, घर के बड़े और छोटे, सभी इस को देख सकें, थैंक्स फोर वचिंग